इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Divaa 500 Tablet एक ऐसी दवा है जिसका इस्तेमाल मिर्गी के इलाज के लिए किया जाता है। यह दौरों यानी कि फिट्स को रोकने और नियंत्रित करने में मदद करता है। इसका उपयोग माइग्रेन की रोकथाम में भी किया जाता है। कभी-कभी इसका इस्तेमाल बाइपोलर डिसऑर्डर के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। Divaa 500 Tablet का इस्तेमाल अकेले या अन्य दवाओं के साथ में किया जा सकता है। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताए जाएंगे ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। आप इस दवा को खाने के साथ या बिना खाए ले सकते हैं, लेकिन सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए प्रत्येक दिन इसे एक ही समय पर लें। आमतौर पर इसका असर होने में कुछ सप्ताह लगते हैं। इस दवा को तब तक नियमित रूप से लेना आवश्यक है जब तक आपको इसकी सलाह दी जाती है, भले ही आपको बेहतर महसूस हो रहा है। खुराक छूट जाने पर दौरे पड़ सकते हैं और अगर आप इसे रोक देते हैं तो आपकी स्थिति और भी बिगड़ सकती है। इसे अचानक कभी नहीं बंद करना चाहिए। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट सिर दर्द, धुंधली नज़र, मिचली आना, उल्टी, चक्कर आना, थकान और अस्थिरता हैं। इनमें से अधिकांश गंभीर नहीं हैं। दवा लेते रहें, लेकिन अगर आपको इन साइड इफ़ेक्ट से परेशानी होती है या ये ठीक नहीं हो रहे हैं तो डॉक्टर से बात करें। हालांकि अगर आप त्वचा पर कोई रैश या लालिमा देखते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर को यह बात बताएं। इस दवा के साथ दीर्घकालिक इलाज से ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हड्डी के द्रव्यमान में कमी हो सकता है और हड्डी टूटने का जोखिम बढ़ सकता है। इसके अलावा Divaa 500 Tablet के कारण कुछ दुर्लभ मामलों में ही आत्महत्या के विचार और व्यवहार पैदा होते हैं। अगर आपका मूड अवसादग्रस्त हो जाता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। हो सकता है यह दवा हर किसी के लिए उचित न हो। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको कभी दिल की समस्या, किडनी या लिवर की बीमारी, पेशाब करने में कठिनाई, अवसाद या आत्महत्या के विचार आए हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। कई अन्य दवाएं इस दवा के असर को प्रभावित कर सकती हैं और कुछ को एक साथ नहीं लिया जाना चाहिए, इसलिए आप जो भी दवाएं पहले से ले रहे हैं उसके बारे में डॉक्टर को बताएं जिससे सुनिश्चित हो सके कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है। अगर आप गर्भवती हैं तो अपने डॉक्टर से पूछे बिना इस दवा को लेना शुरू या बंद न करें। शराब पीने से बचना चाहिए क्योंकि यह कुछ साइड इफ़ेक्ट बढ़ा सकता है और आपके दौरे का जोखिम भी बढ़ा सकता है। शुरू करने से पहले और इसका उपयोग करते समय आप सही खुराक ले रहे हैं, यह सुनिश्चित करने में डॉक्टर की मदद करने के लिए आपको अक्सर ब्लड टेस्ट की आवश्यकता पड़ सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।